नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कला में दोस्तों आप सभी सरीक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूर जाएं साथी साथ बिल नोटिफिकेशन को भी आउन कर लें ताकि नई वीडियो जाप सभ सबसे पहले मिलें आए आज का टोपी को स्टार्ट करते हैं जानते हैं आज के इस एपिसोड के माध्यम से कैसे भावनाओं से संचालित होते हैं शारीरिक अंग जिहां भावनाओं का हमारे शरीर पर असर होता है इसी को जानते हैं आज के इस एपिसोड के माध्यम से भाव दी जाए तो गलत नहीं होगा हमारा शरीर और मस्तिश्क बहुत हद तक एक दूसरे के साथ मिलकर कार्य करते हैं यहीं वज़ा है कि हमारी भावनाय हमारे शरीरिक उंगों को अलग-अलग तरह से मंस्तिश्क और दिल का रिष्टा सबसे पहले समस्ते हैं इसकड़ी में व्यज्ञानिकों के अनुसार हमारा मस्तिश्क हमारा दिल लगातार एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं अचेतना आवस्था में भी इन दोनों के बीच बात्चित का सिलसिला सुचारू रूप से चलता रहता है इनके बीच होने वाला वारतालाप ज्यादातर मनुभावों पर ही आधारित होता है यह मनुभाव किस तरह के हैं यह मस्तिश्क की कारेप्रणाली को प्रभावित करते हैं इसके बाद नंबर आता है अव्यवस्थित हार्मोन जिहां मसलन अगर आपका दिल सकारात्मक भावनाओं को सिगनल के तोर पर तक पहुंचा रहा है तो आपके हार्मोन ज्यादा लैबद्ध नियमित और सुव्यवस्थित होते हैं वहीं अगर यह मनुभाव नाकारात्मक हैं तो हार्मोन अनियमित और अव्यवस्थित तरीके से शरीर में श्ट्रेस बढ़ा देते हैं इसका दूश परिणाम क्या होत है दरसल आपके भीतर नाकारात्मक भावनाओं की संख्या जितनी ज्यादा होती है आपका शरीर उतना ही कमजोर होता चला जाता है अगर आप किसी बात को ले करके शर्मिंदा हैं प्रतिशोध लेने की कोशिश कर रहे हैं या किसी भी प्रकार के गिल्ट में जी रहे हैं त अगर आपके अंदर नाकारात्मक मनो भाव हैं तो इससे आपका चेहरा आपके बाल और साथी साथ बाहरी वेक्तितों भी इसके दूश परिणाम को जहलने लगता है नाकारात्मक मनो भाव बिमारियां लाते हैं जिहां इसके अलावा शोक भाय कुरूद और नफरत जैसी भावनाएं भी आपके शरीर को कमजोर करती हैं जिसकी वजह से आपके रोक प्रतिरोधक शमता कम हो जाती है और आपका शरीर जल्दी ही बिमारियों की चपेट में आ जाता है आप कम उम्र में भी खुद को काफी अधिक महसूस करने लगते हैं यानि कि अधिक उम्र वाला समझने लग जाते हैं अब तनाव का दूश प्रभाव जान लिजे अगर आप लंबे समय से किसी भी प्रकार के तनाव से गुजर रहे हैं या फिर एक लंबे दोर से आप सिर्फ और सिर्फ नाकारात्मक विचार ही रख रहे हैं तो इसका असर आपके शरीर के महतोपून अ वैसे तो शरीर के लिए बहुत जरूरी है इसकी सहायता से शरीर की कई क्रियाओं को नियंतरित किया जा सकता है जैसे रोग प्रतिरोधक शमता प्रजनन शमता और पाचन शमता को बढ़ाना इसका कार्य है लेकिन अगर लंबे समय तक तनाव में रहने की वजह से आपके श शुगर लेवल और ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है इसके अलावा कमजोर पढ़ा शरीर जिहां शारीरिक संबंधों के शेत्र में आप कमजोर पढ़ने लगते हैं किल मुहां से ज्यादा दिखाई देते हैं आप मोटापे के शिकार हो सकते हैं कुल मिला करके यह कहा जा सक है कि शरीर का हरभा किसी न किसी विशिष्ट भावना से जुड़ा हुआ है जिसकी वजह से वे संचालित होते हैं जिहां भावनाओं से जुड़े हैं हमारे अंग उदारन के लिए आपका दिल खुशी और गम जैसी भावनाओं पर चलता है आपके फेफडे दुख और पर भावनाओं से जुड़े हुए होते हैं लगातार तनाओं में रहना आपके लिए नुकसान दायक होगा जब आपके तनाओं का पारा नीचे जाता है तो आपका बलर प्रेशर भी नॉर्मल होने लगता है लेकिन लगातार चलते रहने वाला तनाओं आपके शरीर को ठीक हो से रिलेटेड थी मिलते हैं आप सभी से अब नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों